फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है ज्ञान अरीना में। मैं हूं निशांत गुप्ता और कॉफ़ी ऐप में अब दोस्तों हम स्टार्ट कर रहे हैं अगला पार्ट, जिसके अंदर हम बनाएंगे आपका एड ऑर्डर्स का यूआई और वेब सर्विसेज की फाइल। ठीक है, सबसे पहले हमारा आप देख रहे होंगे यहाँ पे ऐड ऑर्डर की स्क्रीन आ गई है। इसको अभी हमें क्या करना है दोस्तों, इम्प्लीमेंट करना है इसमें यूआई को। तो चलिए सबसे पहले मुझे यहाँ पे चाहिए यूआई टेबल। ठीक है, यूआई टेबल यहाँ पे हम लगा देते हैं। ठीक है दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर लिस्ट ऐड ऑर्डर करना है तो आपका लिस्ट भी आनी चाहिए, क्या क्या सिलेक्ट करोगे आप, कौन कौन सी आपके पास कॉफ़ीज़ हैं। ठीक है, और फिर उसके बाद में एक आपका वो लूँगा बटन, कौन सा बटन दोस्तों, सेगमेंट कंट्रोलर, जिसमें हम आपका लो मीडियम हाई जो टाइप होगा उसको डिफाइन करेंगे। फिर दो टेक्स्ट फील्ड लेंगे जिसमें आपका कॉफ़ी नेम और आपका प्राइस, उसका ये जो भी आपको ईमेल जो भी आपको ऐड करना है उसको वो डिफाइन करेंगे। ठीक है, तो चलिए पहले हम क्या करते हैं, इसको आपका कांस्टेंट दे देते हैं। कंट्रोल पे दबा के इसको अगर मैं लूँगा तो इक्वल हाइट कर देता हूँ, इक्वल विड्थ कर देता हूँ। किसके करस्पॉन्डेंट दोस्तों, इस व्यू के करस्पॉन्डेंस। ठीक है, और दोस्तों इसको मैं दे देता हूँ यहाँ से टॉप एंड लेफ्ट ज़ीरो ज़ीरो। ठीक है, देखिए आपका ये यहाँ पे इस तरह से हो गया दोस्तों, और यहाँ पे ये पूरा भी आ जाएगा अपने आप। इसको मैं क्या करता हूँ, अभी क्या है मैंने इसको इक्वल इक्वल हाइट कर दी है तो ये आपका पूरा ले लेगा दोस्तों। ये देखिए अभी आ जाएगा आपका टेबल व्यू कंट्रोलर आपका यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट ले लेगा यूआई आपका। ठीक है, क्योंकि मैंने व्यू और हाइट दोनों इक्वल दिए हैं उसके। ठीक है, तो यहाँ पे सॉरी एक मिनट थोड़ा सा चेंज करते हैं, और ये आपका आ चुका है टेबल व्यू। ठीक है, ये बड़ा क्यों नहीं हो रहा है, एक मिनट, इसकी कांस्टेंट दोबारा से हटा के रीसेट कर देते हैं, क्लियर कर देते हैं। ठीक है, यहाँ से हम क्या लेते हैं, इसका कंट्रोल करते हुए यहाँ से इक्वल हाइट ले लेते हैं और इक्वल विड्थ कर देते हैं दोस्तों। ठीक है, और टॉप से आपको सिलेक्ट कर देते हैं और टॉप आपका लेफ्ट से सिलेक्ट कर देते हैं, कांस्टेंट यहाँ से हटा देते हैं और यहाँ से इक्वल मैंने कर दिया, इसको एक बार इक्वल कर देते हैं ऐसे। ठीक है, और आपका जो अपडेट कांस्टेंट है वो कर देते हैं, तो आपका ये यहाँ पे आ गया। लेकिन मुझे दोस्तों यहाँ पूरी स्क्रीन पे नहीं चाहिए। ठीक है, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इनका जो इक्वल आपकी हाइट है ठीक है, उसका मल्टीप्लायर देखिए मल्टीप्लायर पहले से सेट है, उसका मल्टीप्लायर मैं कर दूंगा पॉइंट फाइव, ठीक है। ओके, अब हमें क्लियर हो गया कहाँ पे हमने मिस्टेक करी थी, कहाँ क्या हो रहा था। ये देखिए यहाँ पे जो आपका टेबल व्यू आ रहा है दोस्तों, उसमें अगर आप कांस्टेंट की बात करते हैं और इधर आप प्रोफेशनल आपकी जो हाइट दिखा रहा है, देखिए यहाँ पे अगर मैं आपका मल्टीप्लायर वन कर देता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे भी मल्टीप्लायर मैं क्या कर देता हूँ दोस्तों, वन कर देता हूँ, तो इसने क्या किया, इक्वल इक्वल आपका ले लिया, लेकिन मुझे इसकी जो हाइट है वो पूरी नहीं चाहिए, ठीक है। तो हाइट का मैं क्या करूँगा दोस्तों, मल्टीप्लायर कर दूंगा ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। तो उसने क्या किया दोस्तों, आधी स्क्रीन पे ये ले लिया, तो जैसा आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। अब मैं यहाँ क्या करूँगा, इसको एक सेल दे दूंगा दोस्तों, ठीक है। टेबल व्यू है तो आपका यहाँ पे इसको सेल भी दे सकते हैं, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे आपका हम क्या करेंगे, वन सेल दे देंगे, यहाँ तो टेन हो गया, वन देना है, वन हमने सेल दे दिया, यहाँ पे सेल आ गया इसका एक, ठीक है। और अब हम यहाँ पे लेंगे सेगमेंट कंट्रोलर या सेगमेंट बटन, ठीक है। ये आपका आ गया सेगमेंट कंट्रोलर, ये मैंने आपको यहाँ दिखा दिया। इसके जो नेम होंगे दोस्तों वो हम वही नेम रखेंगे जो इधर इनम अभी बनाएंगे, जो इनम के नेम होंगे, ठीक है, क्योंकि सेम रहने चाहिए। अब यहाँ पे मैंने ये तीन ले लिए हैं, तो अगर मैं फर्स्ट की बात करता हूँ, ठीक है, तो फर्स्ट में मैं ले लेता हूँ दोस्तों स्मॉल, ठीक है। सेकंड पे मैं ले लेता हूँ दोस्तों मीडियम, और आपका जो थर्ड सेगमेंट है बटन आपका, उस पर मैं ले लेता हूँ लार्ज, ठीक है। अब इसके कांस्टेंट भी इसको दे देते हैं, यहाँ से टॉप से मैं दे देता हूँ ट्वेंटी फोर बस, और साथ में इसको क्या कर देता हूँ दोस्तों, हॉरिजॉन्टली इसको कंटेनर में डाल देता हूँ, तो ये आपका आ गया। देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा होगा आपको ये, ठीक है, स्मॉल मीडियम लार्ज, ठीक है दोस्तों। अब मुझे यहाँ पे चाहिए टेक्स्ट फील्ड, ठीक है, तो टेक्स्ट फील्ड भी मैं ले लेता हूँ, यहाँ पे दो चाहिए होंगी, दोनों लेंगे, ठीक है। एक यहाँ सेंटर में डाल देता हूँ, एक कॉपी पेस्ट इसी को मार देता हूँ, वो उसके नीचे आ जाएगी। और मैं इसको कांस्टेंट दे देता हूँ दोस्तों, कांस्टेंट दे देते हैं। टॉप से लेट सी मैं फिफ्टी कर देता हूँ, इसको भी हटा देता हूँ, ठीक है। और इसको हॉरिजॉन्टली आपका कंटेनर कर देता हूँ। अभी इसकी विद और हम देंगे, ठीक है। पहले नीचे वाले को भी सेट कर देते हैं हम, ठीक है, और इसकी तो साथ में विद ले लेते हैं। लेट सी मैं यहाँ पे टू हंड्रेड डाल देता हूँ इसका, ठीक है। और इसको हॉरिजॉन्टली आपका क्या कर देता हूँ, सेंटर्ड कर देता हूँ। ऐसे ही आपका मैं इसको उठाता हूँ, इसकी विद में मैं चेंज कर देता हूँ दोस्तों, डिफाइन कर देता हूँ, जैसे वहाँ टू हंड्रेड ली थी, ठीक है, यहाँ पे भी मैंने 200 कर दी है। तो अभी आपका क्या है दोस्तों, यूआई अभी आपका बन गया है। लेकिन साथ में दोस्तों मुझे एक दो आपके बार बटन चाहिए, बार आइटम बटन, ठीक है। वो किस लिए चाहिए, यहाँ पे एक तो मैं रखूँगा, उठ के नहीं आया, हाँ जी आ गया। यहाँ तो मैं रखूँगा दोस्तों क्लोज़, क्योंकि आप इसको क्लोज़ भी तो करेंगे, ठीक है। ये क्लोज़ रख देते हैं यहाँ पे, और एक बटन और लूँगा दोस्तों मैं, ठीक है, जो कि यहाँ पर आएगा। ये क्या करेगा, आइटम को सेव करेगा, ठीक है। तो ये आपके क्या हो गए दोस्तों, दो मैंने बटन भी बना दिए। तो एक बार हम इसको रन करके देख लेते हैं कि क्या हमारा यहाँ पे यूआई जो है वो ठीक आ रहा है, नहीं आ रहा है, कैसा दिखाई दे रहा है, ठीक है। हमें आइडिया हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो चलिए अभी इसको रन होने दीजिए, ठीक है दोस्तों। अभी आपका रन हो रहा है और यहाँ पे देखिए आपका प्लस का बटन जैसे ही दबाएंगे तो आपका ये टेबल आ गया, जैसा आप दिखाई दे रहा है आपको हाफ में, और बाकी आपके पार्ट में क्या आ गया दोस्तों, स्मॉल, मीडियम, लार्ज और दोनों टेक्स्ट फील्ड आपकी आ गई हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। और ये आपका क्लोज का है, ये आपका सेव बटन है, ठीक है। तो हमारा अभी यहाँ पे यूआई दोस्तों कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, हमें आपकी एक वेब सर्विसेज बनानी है, ठीक है। वेब सर्विसेज क्यों बनाएंगे, क्योंकि हमें एपीआई कॉल करनी है दोस्तों, ठीक है। अब एपीआई कॉल करने के लिए वेब सर्विसेज तो हमें बनानी पड़ेगी, ठीक है। तो पहले एक ग्रुप बना लेते हैं दोस्तों, जिसमें हम लिखेंगे वेब सर्विसेज, ठीक है। और इसमें हम फाइल ले लेते हैं, ठीक है, आपका न्यू फोल्डर, ठीक है। यहाँ आपकी ये फाइल आ जाएगी, इस फाइल के अंदर आपका नाम रख देंगे वेब सर्विसेज, ठीक है। ये हमारी यहाँ पे क्या आ गई दोस्तों, फाइल आ गई। अब यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले हम एक बनाएंगे रिसोर्स। रिसोर्स क्या करेगा, आपके यूआरएल को गेट करेगा, ठीक है, हमें यूआरएल को रिटर्न करेगा, एक स्ट्रक्ट बनाएंगे जिसमें, और वो आपका क्या होगा दोस्तों, जेनरिक टाइप का होगा, ठीक है। क्योंकि आपका जो यूआरएल है वो किस टाइप का है, जो आप डेटा दे रहे हैं वो हमें नहीं पता, किसी भी टाइप का हो सकता है। तो उसको एक तो हम जेनरिक रखेंगे और साथ में एक आप एपीआई पे साथ वर्क कर रहे हैं तो उसको कोडेबल रखूँगा मैं, ठीक है। और इसमें हम लेंगे यूआरएल, जैसा कि मैं आपसे बता रहा था। यहाँ पे आपका यूआरएल आ जाएगा जो कि आप यूज़ करेंगे यूआरएल को, ठीक है। और अब हम बनाएंगे यहाँ पे क्लास, जिसके लिए हमने फाइल बनाई थी वेब सर्विसेज, ठीक है दोस्तों।
वेब सर्विसेज के अंदर हम केवल एक मेथड रखेंगे, ठीक है, जो कि आपके डेटा को लोड करेगा दोस्तों। चलिए एक मेथड रख देते हैं, और ये मेथड दोस्तों आपका होगा जेनरिक टाइप का, क्योंकि आप जब रिक्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो वो आपका डेटा कुछ भी हो सकता है, आप मॉडल सेंड कर सकते हो या कुछ भी गेट कर सकते हो, वो आप पे डिपेंड करेगा, इसलिए हम इसको जेनरिक रखेंगे दोस्तों। रिसोर्स लेंगे, ठीक है, क्योंकि वहाँ से हम यूआरएल को सेंड करेंगे जो कि आपका रिसोर्स में जाएगा, ठीक है। तो रिसोर्स, और ये आपका जेनरिक टाइप है जो हमने ऊपर डिफाइन कर रखा है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे फिर हम लेंगे कंप्लीशन, जैसा कि हम यूज़ करते हैं, ठीक है। कंप्लीशन हैंडलर ये क्लोज़र है दोस्तों, अगर आपको इसके बारे में पढ़ना है तो मैं अभी ट्यूटोरियल इसका बनाऊंगा आपका, ठीक है। स्विफ्ट इंटरव्यू क्वेश्चन में आप चाहो तो वहाँ देख सकते हो जाके, काफ़ी अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर रखा है, मैं करूँगा, कर रखा नहीं है, करूँगा, लेकिन आप बाद में अगर वीडियो देख रहे हो एक महीने बाद, अगर इस वीडियो को एक महीने बाद देख रहे हो तो कर चुका हूँ, आप वहाँ जाके देख सकते हो, ठीक है। और जो अभी रिसेंटली देख रहे हैं उनके लिए मैं यही कहूँगा कि अभी मैं बनाना स्टार्ट करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे दोस्तों, एस्केपिंग होगा हमारा, ठीक है। एस्केपिंग में हम क्या लेंगे दोस्तों, सिंपल रिटर्न करेंगे एक रिजल्ट, ठीक है। और ये रिजल्ट क्या है आपका, रिजल्ट आपका दो पैरामीटर लेगा, एक तो आपका लेगा जो आपका ट्रू अगर होता है, ठीक है, और एक आपका लेगा आपका अगर फॉल्स होता है तो। अब ये यहाँ पे नेटवर्क एरर दोस्तों मैं ले रहा हूँ, ठीक है, नेटवर्क एरर्स नहीं ले रहा, नेटवर्क एरर ले रहा हूँ, ठीक है। ये आपका एनम है जो कि मैं अभी डिफाइन करूँगा, ठीक है। अगर एरर आती है तो उसको किस तरह से हैंडल कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैं आपका वॉइड सेंड कर देता हूँ दोस्तों, ठीक है। यहाँ हम ले लेते हैं, ये आप देखिए पहले मैं इसका एनम सेट कर देता हूँ वरना आपकी एरर बनी रहेगी, ठीक है। यहाँ ले लेते हैं नेटवर्क एरर, ठीक है। और इंपोर्ट क्या करेंगे दोस्तों, एरर, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे एरर हैंडलिंग कर रहे हैं, ठीक है। ये चैप्टर मैं आपको बना चुका हूँ, बहुत अच्छी तरह से मैंने एक्सप्लेन किया है आपका, ठीक है, अपने swiftui tutorial में, तो आप वहाँ जाके देख, swiftui नहीं स्विफ्ट फंडामेंटल ट्यूटोरियल में, तो आप वहाँ जाके इसको देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आपको क्लियर हो जाएगा यहाँ पे मैं ये जो चीज़ कर रहा हूँ वो क्यों कर रहा हूँ और किस लिए करते हैं, ठीक है। ये सिंटैक्स क्या है आपको वहाँ सारा समझ में आ जाएगा, ठीक है। यहाँ दोस्तों मैंने क्या लिया, डिकोडिंग एरर अगर आ सकती है तो मैंने वो दे दिया, ठीक है। डोमेन एरर कि आप गलत यूआरएल अगर हिट कर रहे हो तो उसका आपका आ जाएगा, ठीक है। और यूआरएल अगर कोई और प्रॉब्लम आती है यूआरएल में तो उसकी आ जाएगी, अगर डोमेन गलत है तो उसका, अगर यूआरएल में प्रॉब्लम है तो इसकी एरर, ठीक है। ये आपका एनम यहाँ पे बन गया। अब दोस्तों सिंपल हम क्या करेंगे, यूआरएल सेशन, ठीक है, जो हम करते हैं शेयर्ड, ठीक है, और दोस्तों data task with URL, और विद यूआरएल कहाँ से आएगा आपका, रिसोर्स डॉट यूआरएल, ठीक है फ्रेंड्स। I hope आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी जो मैंने करी है, ठीक है। वैसे भी आपको सारी चीज़ें क्लियर होती जाती हैं जो भी मैं करते जा रहा हूँ, क्योंकि सारी चीज़ें मैं वन बाय वन एक्सप्लेन और आपको बताता चलता हूँ। यहाँ पे देखिए तीन पैरामीटर रहेंगे, रिसोर्स, और दोस्तों मैं हर एप्लीकेशन में सेम पैटर्न यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको आइडिया रहे कि हाँ यार ये वाली चीज़ हम पहले कर चुके हैं तो इसमें कोई इशू नहीं आएगा, ठीक है। अब दोस्तों हमारे पास ये आपका आ चुका है। अब हम क्या करेंगे, अब हम सिंपल सा चेक करेंगे क्या आपका दोस्तों डेटा जो है नल तो नहीं है और एरर नल के इक्वल होनी चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, guard let data equal data, ठीक है, और दोस्तों एरर को हम चेक करेंगे इक्वल इक्वल निल, ठीक है, क्या आपका इक्वल निल है। अगर कोई भी एरर आती है तो वो एल्स पार्ट में जाएगा, तो वहाँ हम क्या करेंगे, कंप्लीशन करेंगे, ठीक है। कंप्लीशन कैसे करेंगे दोस्तों, डॉट फेलियर, ठीक है, और डॉट फेलियर में हम क्या डाल देंगे दोस्तों, डॉट डोमेन एरर, ठीक है, कि यहाँ आपकी क्या है, डोमेन एरर है दोस्तों। और ये आपका हम क्या कर देंगे यहाँ पे फिर रिटर्न। I hope आपको ये क्लियर हो गया है, ठीक है। तो चलिए अब अगर एरर नहीं है तब क्या करेंगे, हम रिजल्ट को गेट करेंगे, ठीक है। रिजल्ट गेट कैसे होगा, डिकोडर के थ्रू, ठीक है। कौन सा डिकोडर, जेसन डिकोडर, ठीक है। और यहाँ पे हम डिकोड यूज़ करेंगे, डिकोड टाइप आएगा, टाइप में दोस्तों क्या आएगा, जेनरिक टाइप आएगा, ठीक है, कुछ भी हो सकता है यहाँ पे रिटर्न में, ठीक है, किसी भी टाइप का आप ले सकते हो यहाँ पे। तो हमने ये जेनरिक आपकी बनाई है। अब आपको क्लियर भी हो जाएगा लास्ट में ये मैंने जेनरिक क्यों रखी है, क्योंकि हमें नहीं पता कि हम गेट कर रहे हैं या आपका ऐड रिसोर्स कर रहे हैं, ठीक है। ऐड रिसोर्स that means आप ऑर्डर ऐड कर रहे हो या ऑर्डर गेट कर रहे हो, जो आप एपीआई यूज़ करोगे वो आप पे डिपेंड करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसलिए हम जेनरिक भी ले रहे हैं इसको। If let आपको यूज़ करना भी आ जाएगा जेनरिक, अगर नहीं पता है तो इसका लेक्चर मैं बना चुका हूँ स्विफ्ट फंडामेंटल में, तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब रिजल्ट को चेक करते हैं, क्या भाई आप नल हैं या नहीं है। अगर नहीं है तो देखिए दोस्तों यहाँ हम डिस्पैच क्यों यूज़ करेंगे, क्योंकि इसको हम किस में करेंगे, मेन थ्रेड में। आप जब इसके अंदर यूज़ करते हैं तो मेन थ्रेड में करेंगे कंप्लीशन को। कंप्लीशन आपका क्या आ जाएगा दोस्तों, डॉट सक्सेस, ठीक है, सक्सेस के अंदर हम क्या दे देंगे दोस्तों, रिजल्ट। आई होप आपको क्लियर हो गया ये, ठीक है। ये सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली हमें मिलती जाती हैं। यहाँ एल्स पार्ट में आएंगे दोस्तों, फिर कंप्लीशन हम करेंगे, ठीक है। कंप्लीशन में अगर कोई एरर है तो फेलियर में जाएगी, फेलियर में कौन सा जाएगा दोस्तों, डिकोडिंग। कोई एरर आती है दैट मीन्स हम डिकोड ठीक से नहीं कर पाए हैं। और फाइनल में हम क्या कर देंगे दोस्तों, यूआरएल सेशन का जो आपका एंड हो रहा है वहाँ पे हम रिज्यूम कॉल कर देंगे, अदरवाइज़ आपकी एपीआई कॉल नहीं होगी। तो यहाँ दोस्तों हमने अपनी वेब सर्विसेज क्रिएट कर ली है, वहाँ पे आपका एरर हैंडलिंग भी कर ली है, ठीक है। अपनी एक एनम क्लास बनाई नेटवर्क एरर की, और देखिए आपको जिस तरह से रिसोर्स बनाया यूआरएल, और इस तरह से आपने क्या किया, जेनरिक टाइप का आपने रिस्पॉन्स लिया, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अभी यहाँ पे हम इस लेक्चर को यहीं पे फिनिश करते हैं और नेक्स्ट लेक्चर में आगे बढ़ेंगे, ठीक है, जहाँ पे हम मॉडल भी बनाएंगे, ठीक है, आपके इसका। चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में।